अजमेर में अनासागर जील की सौंधरे करण के लिए स्मार्ट सीटी प्रोजेक्ट के तहत करोडों रुपए खर्च के गए लेकिन यहां फैल रही जलकुम्पी इन सब कार्यों पर पानी फेटती दिख रही है अनासागर जील के किनारे जलकुम्पी से अटे पड़े हैं इस जलकुम्पी को निकालने के लिए नगर निगम के पास डिविडिंग मशीन भी है लेकिन इस समस्या से कोई निजात नहीं मिल रहा वहीं इसके कारण अनासागर के जलिय जीवों का भी चीना दुश्वार हो रहा है इस परिशानी का प्रसाशन स्थाई हल नहीं ढूंड पाया है अजमेर की अतिहासिक अनासागर जील में जलकुम्पी दिनो दिन बढ़ती जा रही है इसे हटाने के लिए नगर निगम की और से किये जा रहे प्रयास भी नाकाफी साबित हो रहे है अगर यही स्थिती रही तो एक खुबसूरत जील जल्द बरबादी के करगार पर पहुँच सकती है वहीं इससे फैलने वाले दुर्गन से यहां आने वाले लोग भी परिशान है इस परिशानी का प्रस्चाशन अब तक स्थाई हल नहीं ढून पाया है अनासागर की एत्यासिक हमारे अनासागर जील है मतलब यह कोई IPL का मैदान या ऐसा कुछ नहीं है स्मार्ट सीटी का गार्डन बनाया वा नहीं है यह अनासागर जो अपने दुरदशा को रासुबा रहा है वो गंदगी का नतीज़ा है जलकुंबी ऐसा नहीं है कोई एक तो महीने में बढ़ी है मतलब कई साल होगा इस जलकुंबी को लेकर हमारे पर्शाशन दुआरा कई बार इसको साफ की गई है इतने सालों से तो चल रहा था इस पर मतलब काम नहीं कर पा रहा कि जलकुंबी को कूंता समाथ कर सके अब हमने तो यह ऐसा लग रहा कि कोई ना को इसको कमाई का साधनी आये कर जुरोज बना चुके है कि यह साफ करता है दो दिन बाद वापस बढ़ जाती है और जलकुंबी भी आप देख रहा है महीने दो महीने की पूरे आना सागर को अपने आगोश में ले चुकी है तो हमारे परशाचन मतलब इसके लिए कोई ना को इस्ता ही समाधान निकालना चाहिए क्योंकि इसके अंदर जलिए जीव मश्ली है उनको आकसीजन लेने में प्रब्लम होगी है उनको टंक से यहां पर जो पर आते हैं उसके उनकी बर्ति होने का दो चौल चुका है सब्सक्राइब नहीं थे हमारे यहां की इस्तानी पक्षी है वह मतलब मच्छी अगर आपना पेक बढ़ते बोजन की तलाश में रहते हैं लेकिन वह पक्षी भी आपर बिल्कुल नराजाता है बिल्कुल किसी परकर से दिखाई नहीं दे रहे सब्सक्राइब निकाले मैं आपको बता दू कोई ना को इस्तानी समाधान निकाले इसका ताकि यहां के शेत्रवासी और पार की पड़ावा मिल सके और यहां परेटक की दख्टी ते बाहर दे पुब्लिक आसे शेहरों के बीचों बीच बने आनासागर के चारों तरफ चौपाटी बनाई गई है ताकि लोग आनासागर के प्राकरतिक सौंधर का आनद ले सकें लेकिन इसे दुरभा के पूर्ण ही कहा जाएगा कि आनासागर जलकुम्भी की चपेट में आ रहा है आना साकर की किनारी कई किलो मीटर छेतर में जलकुम्भी का जमाव हो गया है